नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे ओफिशल यूट्यूब चैनल अविजन ऐसे सी बैंक एक्जाम्स पे मैं हूँ आप लोग के साथ उर्वशी संगी और आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिसकेशन दोस्तों रहने वाला है पो चैनल अविजन इंस्टीट्यूट के ग्रूप को भी जरूँ कीजे इसके लिए दोस्तों आपको चोटी सी चीज करनी पड़ेगी आपको प्लेस्टों से जाकर टेलिग्राम आपको इंस्ट्रॉल करना पड़ेगा लोग इन साइन अप करने के बाद दोस्तों आपको कुछ प्रकार का लोगों मिलेगा उस ग्रूप को आपको क्या कर लेना है दोस्तों जॉइन कर लेना है ठीके महाँ पर आपको हमेशा सबसे पहले ठीके लिंक मिल जाएगा पीडेफ मिल जाएगी हर उन वीडियो की जो की हमारी ऑफिशल यूट्यूब चैनल पर अप्लोड होंग स्टार्ट करते हैं आज के हमारे सेशन का पहला क्वेशन आपके और मेरे साथ स्क्रीन पर यह रहा इडन इस दा फॉर्स बीच फॉर्स बीच बनाए गया इंडिया का जिसको फ्लाइग मिला है ब्लू फ्लाइग ठीक है अब यह इडन कौन से स्टेट या फिर यूटी का ब्लू फ्लाइग ठीक है अचा पढ़ लेते हैं पहली बात तो देखो ब्लू फ्लाइग है क्या सबसे पहले तो यह जानू तो फ्लू ब्लू फ्लाइग प्रोग्राम इस वर्ल्ड रेनाउंड अवार्ड ऑपरेटेट बाइशन फॉर्टेशन अवर्मेंटल एडुकेशन इस FEE headquartered in Denmark and to benchmark the beaches as a clean and hygienic तो जो दोस्तों जो beaches बिल्कुल clean और hygienic है ना उनको blue flag certification मिलता है तो हमारे यहां पर इंडिया में ऐसे 2 beaches है जिनको क्या मिला है दोस्तों blue flag tag मिला है कौन-कौन से है तो यह point यहां पर है तो देख लो कोवल लम इन तमिल नाटू एंड इडन पुड़ी चैरी अब इडन गार्डन वाला नहीं यह विश्वेंगल वाला ठीक है यह इडन पुड़ी चैरी में बीच है यह बात ध्यान रखना तो आप यहां पर वह मत होना क्या इसको अब इंडिया के बाद 10 ऐसे टोटल बीचेज हो चुके है जिनको ब्लू फ्लाग टाग मिला है यह दो होने के आद पहले सिर्फ कितने थे पहले आठ थे और अब इन दो को मिला कर दोस्तो टोटल कितने हो गए दस हो गए ठीक है और अगे चलते हैं आगे बात करते हैं दोस system for the investors and businesses in India has been launched by which ministry तो दोस्तों यहाँ पर NSWS ठीक है NSWS क्या जो program है basically कौंसे ministry के द्वार है आपर launch किया गया है Ministry of External Affairs, Ministry of Finance, Ministry of Commerce and Industries, Ministry of Labour and Employment here the correct option will be option number C that is Ministry of Commerce and Industry. The Union Minister of Commerce and Industry, Piyush Goyal, launched the National Single Widow System in September 22, 2021 for the investors and businesses. NSWS is a single widow portal that is act as a one-stop shop for investors and entrepreneurs to get approvals and clearances needed from the government, right? So, यह बात आप लोको इदर क्या करने है, ध्यान रखने है, it's a one-stop shop, right? So, basically launch किया गया किस के द्वारा, आपकी Union Minister, Piyush Goyal जी के द्वारा यह बात ध्यान रखना. It shall give freedom for the legacy of the running to government offices for approvals and registration needed by the investors, entrepreneurs and businesses in India, right? The new system aims bring transparency, accountability and responsiveness in the ecosystem. Currently, the portal hosts approval across 18 central departments in 9 states, right? So, यहाँ पर जो दोस्तों इतनी depth में जानी की बात कुछ है नहीं, ठीक है, इतनी depth का कुछ है नहीं, यहाँ पर जो point आपको ध्यान रखने हैं वो यह, के पहले तो इस program का नाम, पहली बात याद रखोगे, दूसरा कि किस के द्वारा launch किया गया है, तो यह आप याद रख जो government से जो किसी भी अगर business के approval लेनी होती है, तो वो इस window के through ले सकते है, ठीक है, तो यह बात यहाँ रखना है ना, तो यह आपका aim हो जाएगा, next चलते है, question number 3 की तरफ, question number 3 क्या बोलता है, यह देखते है, the first consignment of the laden draft, container strained services from Jawaharlal Nehru port has been flagged off to which place, New Delhi, Kanpur, Kolgata, Chennai, here the correct option will be option number B, that is Kanpur, right, तो यहाँ पर union minister Sarbananda Sonowal flags of draft container to JNPT to Kanpur, ठीक है, यह दियान रखना, this is the first consignment of laden draft containers from Mumbai based JNPT port, the biggest container port in India, right, तो यह बात भी आपको कितर क्या कर लेंगे, दियान रखनेंगे, एक simple सिसके notes बना लें, दोस्तो point wise हमें सारे कर interface को लेते वे चलना है, ठीक है, अच्छा, this will enable the railways to undertake double stack movement of cargo leading the reduction in the logistic cost, ठीक है, तो यह बात भी आपको कितर क्या करेंगे, याद रखेंगे, इसका जो main benefit है, वो क्या है, कि जो draft containers है, यह shorter in size है, जो भी उसको क्या कर से, दूस्तों एकदम electrified tracks बना सके, आप लोग को पता होगा कि पहले क्या होता, अब हमारे यहाँ पर 5.1%, 5.7%, 5.9%, यह the correct option will be option number C, that is 5.7%, तो OECD projects, India's economic growth forecast to 9.7% from financial year 22 to 7.9% from financial year 23, ठीक है, तो यह बात आप लोगे दर क्या करना, ध्यार नटा, OECD का full form क्या है, तो organization for economic cooperation and development, ठीक है, आच्छा, basically, इनो नो ने 0.2.2 percentage points, जो यहाँ पर क्या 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 है, ठीक है, तो यह ध्यान रखना, अच्छा, earlier क्या थी growth, यह याद रखना, और अभी नो ने क्या बताईए, यह भी आप लोगो क्या करना होगी, ध्यान रखना होगी, ध्यान रखना होगी, दोस्तों, मैंने हमेशा अपनी classes में बताया है, offline, online, दोनों classes में मैंने इक बात बताईए, कि आप जब भी कुछ, कुछ भी concept को लेते हो, तो पहले आप उसके background को जाना हो, और उसके बाद उसके actual को जाना हो, ताकि आपको पीछे के और आगे के दोनों को क्या पता चल सके, दोस्तों, कहानिया पता चल सके, कि जैसे माननी जे, अगर मैं बात करूँ, DICC की भी, तो union budget में D जाना है, तो एसे करकर आप लोग को क्या करना है, दोस्तों, पहले की और अभी की दोनों की बातों को जाना है, नेक्स बात करते है, what is the latest estimated GDP growth as per India's ADB in 2021 or 2022, 12%, 10%, 9%, 11%, here the correct option will be option number B, that is 10%, right, तो Asian Development Bank has revised the downwards economic growth forecast for the current fiscal year, that is 21-22, आप देखों यहाँ पर, ADB ने दोस्तों, इंडिया की GDP को cut-off कर दिया, revise करकर 10% कर दिया, ठीक है, अब earlier कितना था, earlier आप कोई 11% था, लेकिन आप कितना होगे 10%, तो यह बात ध्यान रगना, next चलते हैं, next बात करते हैं, Yes Bank has recently tied up with which payment network to offer the credit card for its customers अभी banking awareness और financial awareness को मिला कर आपको question बन सकता है, discover, Mastercard, American Express, Visa, here the correct option will be option number D, that is Visa, right, तो यहाँ पर Yes Bank ने दोस्तों, पार्टनर कर दिया, किसके आप वीजा के साथ रूफर credit card to the customers, ठीक है, अब बस इतनी सी बात आप पो ध्यान रखने हैं, कि यहाँ पर कौन सी company के साथ इसने पार partner किया है, Visa के साथ कौन सी bank ने, तो Yes Bank ने और credit card रहेगा दोस्तों, जो अपने customer को यह supply करेगा, ठीक है, तो Yes Bank has received the transaction of the Visa as per network, within a record time of less than 60 days, post the bank imposed a Mastercard on July 20 to 2021, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों, एक बार ध्यान रखना है, आपको, Visa से पहले Mastercard issue होते थे, लेकिन अभी Visa के साथ collaboration मे आगे जाए, ठीक है, नेक्स चलते हैं, नेक्स बात करते हैं, the Zee Entertainment Enterprises Limited is being merged with which media company to become the biggest entertainment industry in India, Star India Private Limited, Sony Pictures Network India, Network 10 तक और आपका AsiaNet Star Communications, here the correct option will be option number B, that is Sony Pictures Network India, तो यहाँ पर दोस्तों, Zee Entertainment signed merger deal with the Sony Pictures Network in India Private Limited, तो यहाँ पर दोस्तों, आहिनों ने क्या कर लिया है, बोड़ अपर members ने यहाँ पर merger कर लिया है, ठीक है, आचा, as a part of the merger, shareholder of SPNI will also infuse growth capital into SPNI, which will make the majority stakeholder in the merged entity, Zee Entertainment will hold 47.07% stake, while Sony India hold 52.73%, now this point is very important, ठीक है, this point is gonna be very important, कि कितने कितने percent का stake लिया है, यहाँ पर, Zee Entertainment का भईया, यहाँ पर 48% approximately है, और यहाँ पर 53% इसका किसका है, आपका Sony India का, ठीक है, ठीक है, आचा, following the merger, Sony India will have a right to appoint the majority of the director to the merged company, Puneet Goenka is the CEO of Zee Entertainment, will be the MD CEO of Merge Entity of the period for 5 years, now this is also very important, right, तो Merge Entity will listed on the Indian Stock Exchange, अभी यह शेर मार्केट में भी लिस्ट होगी, दोस्तों, ठीक है, company, तो यह बाद ध्यान रखना कि Zee Entertainment में क्या कर लिया है, Merge, मतलब, collaboration कर लिया है, Sony Pictures Network Limited के साथ, this is important, नेक्स चलते हैं, नेक्स बात करते हैं, name the Indian who has been appointed as one of the 17th SDG Advocate by the UN Secretary General in 2021, Sonam Vangchuk, Anand Kumar, Lakshmi Agarwal, Kailash Satyarthi, here the correct option will be option number D, that is Kailash Satyarthi, तो Nobel Lecturer, Lectureate रह चुक है दोस्तों, Kailash Satyarthi, इनको new SDG appoint किया गया है, Union Secretary General, ठीक है, अच्छा, तो यहाँ पर 16 total SDG advocates already थे, और यह 17th यहाँ पर क्या हुआ है, दोस्तों appoint होएं, ठीक है, यह बात भी ध्यान रखना, और कौन से newly four हुआ है, इनके भी नाम में यहाँ आपर मैंने आपको दे दिये, ताकि आप भी ध्यान रख सको, तो simple question यहाँ पर बनेगा, कि 17th SDG advocate किसको रखा गया है, तो केला सत्यारती को रखा गया, noble lecture art थे यह पहले, अच्छा, और 17th है, 17th है, already 16th यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है, तो यह भी ध्यान रखेगा, next चलते हैं, next बात करते हैं, what is the official motto of Beijing 2022, Winter Olympics and Paralympics, together for a shared future, faster, higher, stronger together, passion lives here with glowing hearts, here the correct option will be option number A, that is together for a shared future, right, तो यहाँ पर दोस्तों, Beijing 2022 के जो आप लोगो का, Olympic और Paralympic होंगे, Winter Games के, उसका आपको theme, this is important, ठीक है, यह बहुत important रहेगा, इसका आपको यह ध्यान रखना है, together for a shared future, ठीक है, अच्छा, उसी के बाद दोस्तो, slogan reflects the power of the game to overcome global challenges as a community will a shared future of humankind and work together towards a better tomorrow, और especially given difficulty faced throughout the COVID-19 pandemic, ठीक है, तो यह बात भी आपको के दर क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे, next जलते हैं, next बात करते हैं, दोस्तों, शाहिद आज के हमारे session का ही last question रहेगा, when is the international day of sign languages observed, 22nd September, 21st September, 23rd September, 28th September, yeah, the correct option will be option number C, that is 23rd of September, तो यहाँ पर सबसे पहले तो theme, है ना, तो Indian's day of sign languages पहली बात, 3rd September को मनाया जाता है, इसका, आपका slogan क्या है, we sign for a human right, theme, very important, मैंना हमेशा बताया आपको, ठीक है, मेरे हर session में, important days में अगर theme होती है, तो आपको ज़रूर पढ़नी है, ठीक है, यह बात आप ध्यान रखिएगा, अब इस दिन को क्यों मनाया जाता है, to raise the awareness of the sign languages, strengthen the status about the sign languages, तो यह बात ध्यान रखिएगा, Indian International Day for Sign Languages आपका कब, 23rd September को मनाया जाता है, दोस्तों, इसको पहली बाद celebrate किया था, 2018 में, नेक्स्ट, दोस्तो, आजके मैरे session का, यह आखरी question था, आशा करते कि session आप लोग अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है, तो लाइक करना मत भूलीगा, चैनल को तो नहीं सब्सक्राइब कर लीजेगा, साथी साथ, बेल ऐकन को ज़रू प्रेस कर दीजेगा, ताकि जब भी नहीं वीडियो चाल लोग दोस्तों, सबसे पहले उसका notification आप लोग के पास आजाए, और साथी साथ दोस्तों, ज़ा सेदा शेर कीज़ें, वीडियो को फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव के साथ, ताकि आगे आने लेख परेंट्स को, या फे जो भी गवर्मेंट एक्जाम के तयारी करना साथ है, दोस्तों उन्हें भी वीडियो सेदा पाइदा हो सके, तब तक लिए आप लोग बने रहे हमाँ साथ, thank you so much and have a nice day.